करनाल मेरट रोड सिंगल हाइवे बना खूनी हाइवे तेजर अपतार कंटेनर चालक ने बुलिट बाइप सवार मा बेटे को मारी जोरदा टककर हाथसे में मा की मौके पर हुई मौत बेटा भी हुआ मामूली घायल घटना की सूचना मिलते ही पुलिस पहुंची मौके पर मृतक महिला के शव को कबदे में लेकर मामले की जान शुरू करनाल मेरड रोड़ पर हुआ दर्वनाक साथा थेज रफटार कंटेनर में बुलेट बाइप पर सवार मा बेटे को मारी जोरदा टककर मा की मौके पर हुई मौत मा बेटे को टककर मारकर फरार हो रहे कंटेनर चालक को लोगों की मदद से पुलिस ने किया काबू हाथसा उस वक्त हुआ जब अमरित्पुल कला के रहने वाले माबेटा करनाव से दवाई लेकर अपने गाउं वापिस लौट रहे थे तभी मेरड रोट पर पीछे से आ रहे है तेज रफसार कंटेनर में बुलेट बाइक पर सवार माबेटे को जोरदार टकर मारी जिस कारण हाथसे में मा की मौत हो गई तिलाहाल पिलिस ने महीला के शब को कबजे में लेकर मामली की जांच शुरू कर दी है और कंटेनर चालक को भी हिरासफ में ले लिया गिरगी और माता जी जो इन की थी वह लिच्चेगरी की उसके पर से केंटर उतर चला गया और केंटर वाले को रोकने की जब कोशिश की गई तो केंटर वाला रुका नहीं उसके बावजूर भी जब उसके लोगों ने हाथ दिया चिला चिला लगे तब उसके बहुत पर जाजा सब कारव चार रहा है तो यह लेडिश का अच्छिडेंट कर लिया तो ड्राइवर को भी हमारे उसमें तुछ ने भागने की कोशीश करी काफी यागे तक काफी तक गया खाया था तो सको पर दियागी तो सरु हूआ कहा पर है मेडरूट पर ही हागे जो हम डेव से थोड़ा पहले किसी से बहरा हुआ था कंटेनर कुछ पता से लागे अभी कुछ नहीं कह सकते हैं जी बंद है वह अभी हिरासत में ले लिए कारवाई की जेगी हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल अब